संदिख्ध परिस्थितियों में एक 35 वर्षिय प्रवासी मजदूर ने किया आत्म हत्या अयोध्या जिले के खंडासा थाना छेत्र में संदिख्ध परिस्थितियों में एक 35 वर्षिय प्रवासी मजदूर ने आत्म हत्या कर लिया घर से बाहर बरामदे में राद दस बजे के लगभग छज्जे के हुक में फंदे के सहारी लटका मिला सो परिजन उसी इलाज के लिए सिस्सी मिलकीपूर ले गए जहां डाक्टरों ने उसे मृत घोसित कर दिया खंडासा थाना छेतर के मजरे अलापूर जैराजपूर गाउं की घटना है खंडासा थाना छेतर के जैराजपूर गाउं के मजरे अलापूर निवासी 35 वर्षिय प्रवासी मजदूर कृष्ण कुमार पुत्र साहब दीन सूरत सहर में रोजी रोटी कमा कर अपने परिवार क पालन पोसर करता था जो अभी पांच दिन पहले ही लागडाउन के चलते घर आया था ग्रामीडों के नुसार सभी आवस्यक जांश करवाने के साथ हुआ घर पर ही क्वारंटीन था और सनिवार रात को आत्म हत्या कर लिया पर जने उन गाउं के लोग उसे लेकर सेच से मिलक की पूर गए लेकिन वहां पहुंचने पर डाक्तर ने उसे मृत घोसित कर दिया मृतक के तीन बच्चे भी हैं खंडासा थाना चेत्र के सरवली गाउं में भी इसी माह एक प्रवासी मजदूर ने गले में फंदा डाल कर आत्म हत्या कर लिया था थाना चेत्र में प्रवास पूर पियस खंडासा जो लगवक पांच दिन पूर्व सुड़त से आये थे और अपने घर में हांसी लगाकर आत्मात्या करने करी कोशिस किये इस पर पर जनल द्वारा उन्हें मिलकीपूर हास्पिटर लाया गया जहां डाक्टर द्वारा अम्रे धोसिक कर दिया गया इनायत नगर सविस्पेक्टर सिवानंद यादाव द्वारा पंचायत नामा की कारवाई पूर्ण की जा रही है तत पस्चाद इन्हें कोश्ट माटम है बेजा जाएगा प्रक्रिय चल रही है इसके बाद विदिक कारवाई की जाएगा